एक note मैंने इसमें लिखा हुआ है, इसके अंदर जैसे एक LR है और एक CR है, important है, एक L है और एक C है, यह रहा, मैंने switch on किया, current L में भी जाएगा, current C में भी जाएगा, question है L में कितना जाएगा, और C में कितना जाएगा, और time के साथ increase होगा, तो L में कितना जाएगा, हमने कर लिया, time के साथ L में कितना जाएगा, हमने कर लिया, C में कितना जाएगा, हमने ने किया, तो आज का जो lecture था, वो L में था, वो C में नहीं था, C में तो charge जाएगा, current होना जाएगा, current तो बाद में जाएगा, पहले C का charge निकालो, charging of a capacitor का यह current आएगा प्लीज इसे formula माग करो जब भी एक DC battery लगी होगी inductor भी और capacitor लगा होगा तो inductor का current यह लगाने आपने और capacitor का यह लगाने proof जुरुत नहीं है, proof तरफ आपको बताने के लिए कि कैसे capacitor का current यूज करना है समझ में आ रहे हैं यहां तक तो यह important है क्योंकि आपके books बहुत use करेंगी और बहुत लोग doubts की form में लेके आते हैं कि सरी के पता नहीं कौन सा formula use कर रहा है, clear है आपको जैसे यह आपके पास question है यह रहा question, sheet 47 का एक circuit है जिसमें LRCR यह रहा है यह रहा है यह रहा है यह रहा है इसके अंदर R किसके इक वहल है under root of L, Y, C कहा रहा है switch को मने close कर दिया तो current यहां inductor capacitor में क्या कह रहा है current through C and L will be equal कह रहा है क्या रहा है current बराबर कब होगा time बताओ not for medical, लिख लो तो current inductor में यह होगा current capacitor में यह होगा बता दिया दोनों को equate कर दो बता दिया दोनों को equate करके क्या निकालने time निकालने आपको question में R क्या given है under root of L by C तो R square क्या होगा L by C R into R क्या होगा L by C और यहां से R by L क्या होगा 1 by RC तो यह R by L की जगा क्या put करेंगे 1 by RC यह रहा बस इसके बाद physics खतब है इसके बाद maths start है exponential फिर log लेके time की value निकालने है maths है total maths है पहला step clear है मेरा काम था current बताना inductor में और capacitor में समझ में आ रहा है not for medical next for medical आता है question alternating EMF E1 sin omega t E2 cos omega t तो क्या निकालना है इसमें RMS मैंने क्या सिखाया था अगर आपको ऐसी voltage given है तो E0 maximum voltage कैसे निकलेगी E1 का square और E2 square का under root तो RMS क्या निकलेगा इसको divide करेंगे root 2 आज हमने ऐसा question किया भी था ठीक है आता बार बार करने से practice से चीजें clear दिखती है next है अगर direct current है A DC इस superimposed on AC एक DC की current है एक AC current है तो उन्हों को मिला दिया तो निया current क्या बना? DC और AC क्या निकालना है effective value effective RMS value तो RMS value के लिए यह RMS का formula हमने किया याद है RMS IA की पूरी की पूरी value यहां पर पुट किया whole square इसे open किया A square B square 2 A b इसकी integration T इसकी T by 2 और इसकी zero तो यह T by 2 पुट किया T T T cancel answer medical के लिए भी मुश्किल है point समझ में आ रहा है पर non medical में तो ऐसे question आ सकता है ठीक है तो medical रहें कोई बाते में mark करता रहूंगा फिर आप अपने book solve करना ठीक है तो आपको घुबराने के जुरति है आप normal अप normal है ठीक हर आपको मुश्किल लगता है तो next यह question हमने किया हुआ है कैसे repeating pattern है याद है क्या निकालना है इसमे mean value of current बताना है तो मैंने क्या बताया था total charge by total time is average value तो I or T का graph का total area निकाल दो area of rectangle area of triangle total time T से divide तो कौनसी value आजाएगी mean current तो mean current निकालना हमने सीखा था यह question EMI का question डल गया बीच में EMI का question में in a uniform magnetic field B wire semi circle है of radius R तो यह एक semi circle है जिसका radius के R और magnetic field present है तो इसके about यह rotate कर रही है with omega if total resistance is capital R mean power generated क्या होगी rule number one mean power निकालनी है अब जब यह rotate करेगी तो इसमें flux change होगा आपको यह question जब semi circle घूम रहे आपको फील आ रहा है कि generator का question है generator में पूरा coil घूमता था और answer आता था E is equal to Nb A omega sin omega T क्यों आता था क्योंकि पहले flux आता था B A cos omega T और area यहां पर pi R square केजिए pi R square by 2 EMF कितनी generate होगी minus d phi by dt इसको differentiate करेंगे तो आपके पास यह EMF आएगी cos के differentiation minus sin omega T d by dt of omega T will give omega तो EMF आगई EMF से power आएगी power E square by R यह पूरे का square by R तो यह power आगई उसने बोला average power निकालो average current क्या होता था i dt की integration by T average EMF क्या होती थी e dt की integration by T average power क्या होगा p dt की integration by T इस पूरे p को उठा के यहां put करें constant बहार sin square की integration T by 2 तो answer आगया तो इसमें medical के लोग क्या करें generator का formula याद करें B omega area sin omega T लिख लिया EMF तक तो आजाएगा power E square by R यहां तक तो आजाएगा integration करने की जिगा आप मने मन में सोचें sin square की integration क्या होती है T by 2 और time से divide कर दें half आगया answer और shortcut sin square की average value होती है half तो लो half put कर तो average done खतम हो गया answer solve integration क्या करने हाफ हो गया हो गया medical वालों के लिए ठीक ठीक यहां तक इस question में L C R किसमे given है सीरीज में और यहां पर क्या लगा रखे है voltmeter इसमें volt और इसमें volt बराबर है इसके resistance given है क्या रहा है M meter क्या read करेगा और V1 क्या read करेगा inductor and capacitor की voltage बराबर है तो resonance है जब resonance है तो उसमें जो V2 और V1 की value exactly same है तो अगर V2 V1 same है तो पूरी की पूरी voltage क्योंने जाएगा resistor तो resistor में V1 की value क्या है 220 V वो तो cancel ही करके voltage बचा क्या यह बच गया पहला step clear है फिर से resonance है resonance में current क्या होता है V by Z नही होता V by R होता है current निकालने V कितने है 220 resistance कितने है 100 2.2 Ampere पहला answer ठीक है अब impedance इसमें और क्या निकालने आपने voltmeter की reading निकालने है net voltage क्या होती है under root of Vr square यानी की V1 square plus V2 minus V3 का whole square तो 220 क्या यह point clear है यहां तक कोई doubt तसमें